फ्रेंड्स, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। फिर क्या चलते हैं किचन की तरफ। ये मैंने एक कटोरी चने की दाल ली है, थोड़ी सी इसमें खा ली है। देखिए इस तरीके से चने की दाल को मैंने बड़े बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। उसको पहले से ही मैंने अच्छे से साफ कर लिया था। अब इसको कम से कम तीन बार इसको वॉश कर लेंगे। ऐसे करके पानी चने की दाल में डालने के बाद इसको हाथों से खूब अच्छे से मसल मसल के धुल लेंगे। जो गंदगी होगी वो निकल जाएगी। देखिए इस तरीके से एक बार धुल दी। अब दोबारा मैं पानी डाल रही हूँ, इसको भी दोबारा भी ऐसे ही धुल लूँगी। दोबारा भी मैंने ऐसे ही धुल लिया। कम से कम तीन बार अच्छे से दाल को वॉश कर लिया है। इधर मैंने गैस ऑन करके कुकर चढ़ा दिया है। अब जो मैंने दाल धुल के रखी थी उस दाल को अपनी इस कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। इस तरीके से अगर आपने आपने दाल बना ली तो यकीन मानिए बच्चे आपकी तारीफ करते नहीं थकेंगे। इस तरीके से दाल बहुत टेस्टी बनती है। अब इसमें कम से कम तीन ग्लास पानी लगा देंगे, क्योंकि चने की दाल जो होती है थोड़ा देर से पकती है। अब इसमें नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। आधे छोटे चम्मच पिसी हुई मिर्च डाल देंगे, आधे छोटे चम्मच पिसी हुई हल्दी डाल देंगे और तीन चार बूंद इसमें सरसों की तेल की डाल देंगे। अब लिड लगा के हम इसको कम से कम छः विसल आने तक इसको अच्छे से पका लेंगे। देखिए इस तरीके से सीटियाँ आना शुरू हो गई हैं। देखिए इस तरीके से दूसरी सीटी भी आ गई है, तीसरी सीटी भी आ गई है। इस तरीके से तीन सीटियाँ मैंने दिखाई हैं, तीन ऐसे ही चार सीटी लमसम छः सीटी लगा ली थी। अब गैस को ऑफ कर देंगे और कुकर को उतार लेंगे और एक बार अपनी दाल को चेक कर लेंगे। देखिए इस तरीके से दाल हमारी अच्छे से गल गई है। देखिए दाल हमारी अच्छे से गल के तैयार हो गई है। इधर मैंने तड़के के लिए प्याज, टमाटर, हरी मिर्च इस सबको कट करके रखा है और एक छोटी सी कढ़ाई रख दी है गैस ऑन करके, उसमें ऑयल लगा देंगे एक बड़े चम्मच। अब इसमें आधे छोटे चम्मच जीरा डाल देंगे, हरी मिर्च और लाल मिर्च डाल देंगे और एक कम से कम बड़ी प्याज छोटे आकार की कट करके रखी थी इसको डाल देंगे और प्याज को बहुत अच्छे से भून लेंगे। देखिए इस तरीके से मैंने प्याज को अपने अच्छे से भून लिया है। आधी पिंच हींग डाल देंगे और इसमें टमाटर लिए थे दो कम से कम, उन टमाटरों को डाल देंगे और तेल में बहुत अच्छे से भून लेंगे। देखिए इस तरीके से टमाटर को थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। तेल में अच्छे से भून लेंगे तो टमाटर भी हमारे सॉफ्ट हो जाएंगे, प्याज भी अच्छे से भून गई है। अब अपनी जो दाल उबाल के रखी थी उस दाल को डाल देंगे। ये चने की दाल बहुत टेस्टी बनी थी, अगर इस ट्रिक से बनाएंगे।
अब ये मैंने गरम मसाला सिल से पीस के रखा था, इसको भी डाल देंगे। ऊपर से हरा धनिया डाल देंगे। यम्मी सी चने की दाल बिल्कुल रेडी हो चुकी है। देखते ही मुंह में पानी आ रहा है। ऊपर से मैंने एक चम्मच भर के ऊपर से देसी घी डाल दिया। अब इधर मेरी चने की दाल बनके तैयार हो चुकी है। इधर मैंने डेढ़ ग्लास चावल लिए थे, डेढ़ ग्लास ही पानी लिया, धुल के अच्छे से पाँच मिनट पहले ही भिगा दिए थे। अब इसको चढ़ा देंगे गैस पे और सीटी आने का इंतज़ार करेंगे। दो विसल आ चुकी हैं। देखिए कितने अच्छे से चावल बनके भी मेरे तैयार हो गए हैं। देखिए बिल्कुल फरारे फरारे चावल बने हैं। देखिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। एक थाली में पहले हम चावल सर्व कर लेते हैं और अब यम्मी सी चने की दाल लगा देते हैं। देखिए इस तरीके की चने की दाल बनके मेरी तैयार हो चुकी है। देखिए इस तरीके से चने की दाल भी मेरी तैयार हो गई है। अब इसमें सलाद लगा देते हैं, टमाटर की, प्याज की, खीरे की और हरी मिर्च की। इस तरीके से चने की दाल और चावल बहुत इंजॉय करे थे, बहुत सिंपल तरीके से बनाए थे, सबको बहुत पसंद आए थे। देखिए इस तरीके से रेडी है बिल्कुल मेरी थाली। अब इधर मैं दही जमा लेती हूँ। मैंने एक के जी दूध लिया था, उसको गुनगुना होने के लिए गैस पे चढ़ा दिया है। दूध गुनगुना हो गया था, इतना गुनगुना करना है कि उंगली डालो तो आराम से सहन कर जाए। अब मैंने एक कच्ची हांडी ली है, उसमें एक के जी दूध फुल क्रीम वाला बिल्कुल डाल दिया है। दो तीन चम्मच दूध बचा लिया था। अब हम एक कटोरी में जामुन के लिए दही लेंगे, कम से कम दो तीन चम्मच। इसको अच्छे से फेंट लेंगे, इस तरीके से मैश कर लेंगे और जो बचा हुआ दूध रखा था वो उसमें डाल देंगे और दूध और दही को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए इस तरीके से अब मैं मटकी वाले दूध में मिला दूंगी और चम्मच से बहुत अच्छे से चला देंगे। देखिए इस तरीके से जामुन भी लगा दिया मैंने। फॉल पेपर से कवर कर देंगे, कम से कम गर्म जगह पे तीन चार घंटे के लिए रख देंगे। तीन घंटे में ही दही जम के बिल्कुल तैयार हो जाएगा, क्योंकि किचन के पास गर्म जगह होती, मैंने वहीं रख दिया था। देखिए तीन घंटे के बाद मैं आपको दही दिखा देती हूँ कैसा जमा है। बिल्कुल धपड़ी की तरह जम के तैयार हो गया चक्का वाला। देखिए चम्मच से बिल्कुल कितनी अच्छी सी कतली निकल के आ रही है। देखिए कितना बढ़िया दही जमा है। गर्मियों में दही जल्दी भी जम जाता है और कच्चे बर्तन में तो दही बहुत टेस्टी बनता है। इस ट्रिक से आप दही बनाइएगा तो यकीन मानिए दही का टेस्ट भी बढ़ जाएगा और बच्चे बड़े सब इसको बहुत एंजॉय करेंगे। इस समय लस्सी भी बना सकते हैं अपने दही जमा के। इस तरीके से आप कुछ भी बना सकते हैं। तो मेरा दही घर का जमा हुआ पसंद आया हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़्यादा से। Thanks for watching.